LIC की पॉलिसी सबसे पहले किसके नाम पर लेना चाहिए, आपके नाम पर या फिर आपके बच्चे के नाम पर, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सूरज और स्वागत करते हैं आपको हमारे YouTube के चैनल पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे कि हम बात करने वाले हैं कि LIC की पॉलिसी अगर आप लेना चाहते हैं तो सबसे पहले किसके नाम पर लेना चाहिए। आप अपने खुद के नाम पर ले सकते हैं या फिर आपको अपने किसी बच्चे के नाम पर लेना चाहिए। तो इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप अपने बच्चों के नाम पर अगर कोई भी LIC की पॉलिसी अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके नाम पर भी आप ले सकते हैं, क्योंकि LIC में ऐसे बहुत सारे प्लान हैं जो बच्चे के नाम पर लिया जा सकता है। वहीं पर अगर हम बात करें कि अगर आप अपने नाम पर, खुद के नाम पर अगर आप पॉलिसी आप लेना चाहते हैं तो आप अपने नाम पर भी पॉलिसी ले सकते हैं। अगर आप अपने खुद के नाम पर अगर आप इंश्योरेंस लेते हैं तो आपके ऊपर इंश्योरेंस की कवर रहेगा। भगवान ना करे आगे जाकर अगर आपका किसी भी कारण वजह से अगर कुछ होता है, दुर्घटना होता है, तो जो भी बेनिफिट्स इंश्योरेंस का मिलने वाला होता है ये अल्टीमेटली जाके आपके फैमिली को मिलता है या फिर आपके बच्चे को ही मिलता है ये बेनिफिट्स। तो सबसे पहले इंश्योरेंस अगर किसको लेना चाहिए तो ये पहले आपको समझना पड़ेगा कि आपका घर में सबसे पहले या फिर जो गार्जियन कौन है या फिर इनकम कौन कर रहा है। अगर आप पैसे कमाई कर रहे हैं तो सबसे पहले इंश्योरेंस का जो कवर है ये आपके ऊपर ही होना चाहिए। मान लीजिए आपका फैमिली में तीन आदमी है, तीन मेंबर है, तो ये तीन में सबसे पहला हो गया कि आप, इसके बाद आपका वाइफ और एक है बच्चा। तो ये तीन मेंबर है, तीन में से सबसे ज़्यादा पैसा कमाता है कौन? आप खुद पैसा कमाते हैं, यानी कि बच्चे की माता पिता दो है तो पिता ज़्यादा पैसा कमाई करता है और माता जो है ये हाउस वाइफ है और बच्चा अभी पढ़ाई कर रहा है, वो स्कूल में है, नर्सरी में है, के जी वन के जी टू ऐसा कुछ है। तो अगर पिता पैसा कमाई कर रहा है और उसी के खर्च के ऊपर, उन्हीं का इनकम के ऊपर सब कुछ खर्च डिपेंड करता है, तो ऐसे वक्त जो इंश्योरेंस जो होता है, इंश्योरेंस की पॉलिसी जो होता है वो पिता के नाम पर ही होना चाहिए। क्योंकि अगर ये पिता के नाम पर अगर इंश्योरेंस होता है तो इससे बेनिफिट्स क्या होता है कि जो उनका वाइफ है ये तो हाउस वाइफ है और जो बच्चा है ये अभी स्टूडेंट है, तो पैसा तो कोई भी कमाई नहीं कर रहा है। पैसा कौन कमाई कर रहा है? ये जो गार्जियन है यही पैसा कमाई कर रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर उनका अगर किसी भी कारण वजह से भगवान ना करे अगर उनका डेथ हो जाता है, मृत्यु होती है, तो आगे की उनका जो भी फैमिली के जो भी खर्चे हैं, जो भी फैमिली के जो भी मेंटेनेंस होते हैं, जो भी उनका एजुकेशन का, बच्चा के जो भी एजुकेशन के खर्चा है, ये सारे उसी वक्त रुक जाता है। और बहुत सारे ऐसे परेशानी भी वहाँ पर आना शुरू हो जाता है, क्योंकि पैसा जो कमाई कर रहा था जो व्यक्ति, वही व्यक्ति अब इस दुनिया में नहीं है, उनका ही डेथ हो चुका है। तो अब जो भी वो व्यक्ति कमाई करके ला रहा था इस परिवार को चलाने के लिए, तो ये पैसा अब आना बंद हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर उनका नाम पर अगर इंश्योरेंस होता है तो इंश्योरेंस का जो भी पैसा होता है ये उनके परिवार को मिल जाता है, उनके वाइफ को मिलता है, उनके बच्चों को पैसा मिल जाता है। तो इसलिए सबसे पहले इंश्योरेंस अगर लेना है तो आप अपने बच्चे के नाम पर ना लेकर सबसे पहले खुद के नाम पर इंश्योरेंस रखें। अगर आप अपने नाम पर इंश्योरेंस रखते हैं तो आपके ऊपर इंश्योरेंस का कवर रहेगा। अगर आपका किसी भी कारण वजह से कुछ हो जाता है तो जाकर जो भी इंश्योरेंस का जो पैसा होता है ये आपके वाइफ को या फिर आपके बच्चे को मिलना गारंटीड है। तो सबसे पहले इंश्योरेंस आप अपने पर नाम पर रखें। इसके बाद अगर आप अगर चाहते हैं कि नहीं मुझे और इंश्योरेंस लेना चाहिए तो आप अपने वाइफ के नाम पर ले सकते हैं। इसके बाद अगर आपको फिर भी लगता है कि नहीं मुझे और इंश्योरेंस की ज़रूरत है, तब आप अपने बच्चे के नाम पर भी इंश्योरेंस का पॉलिसी रख सकते हैं। वहीं पर अगर कोई बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो इंश्योरेंस लेते हैं, सबसे पहले अपने बच्चे के नाम पर इंश्योरेंस रखते हैं। बच्चे के सिचुएशन में क्या होता है कि बच्चों की आप मैरिज की प्लानिंग कर सकते हैं, उनका एजुकेशन की प्लानिंग कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि आप अपना जो भी आप अर्निंग करते हैं, आप परिवार चलाते हैं, घर के खर्चे आप मेंटेन करते हैं, मैनेज करते हैं, तो जो भी वहाँ से पैसा बचता है आप उसे सेव करते हैं और वो जो पैसा है वो आप LIC में रखते हैं बच्चे के नाम पर। तो जब आपका बच्चा बड़ा हो जाता है, पॉलिसी भी मेच्योर होता है, तो पैसा मिल जाता है। अगर आपका बिटिया है तो आप उसकी शादी के लिए खर्च कर सकते हैं, बेटा है तो उसकी शादी के लिए खर्च कर सकते हैं, या फिर उसका आगे की जो पढ़ाई है बाहर की, अगर आप कहीं बाहर सिटी में जाकर पढ़ाई कर रहा है या फिर किसी अन्य देश में जाकर अगर पढ़ाई कर रहा है, तो वहाँ पर जो भी पैसे की खर्च के लिए पैसा की ज़रूरत पड़ता है, या आपके LIC की पॉलिसी मेच्योर होगा तो उन पैसों का आप वहाँ पर खर्च कर सकते हैं, वहाँ पर आप लगा सकते हैं। तो ऐसे वक्त आप अपने बच्चों के नाम पर अगर आप इंश्योरेंस लेना चाहते हैं या फिर बच्चों के नाम पर अगर पैसा अगर आप रखना चाहते हैं तो वही प्लानिंग आप कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले आपको अपने नाम पर इंश्योरेंस रखना पड़ेगा और वो भी पर्याप्त इंश्योरेंस। यानी कि ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लोग हैं जो एक लाख रुपए के इंश्योरेंस की कवर रखते हैं, दो लाख रुपए के इंश्योरेंस की कवर रखते हैं और कहते हैं कि नहीं मैंने तो इंश्योरेंस ले लिया है। भाई एक लाख दो लाख में क्या होगा? अगर आपका कुछ होता है तो ये एक दो लाख की आपके नॉमिनी को मिलता है। और आज के टाइम में, अभी के टाइम में एक लाख दो लाख रुपए अगर इंश्योरेंस से मिलता है तो कुछ भी नहीं है, ये किसी काम का नहीं होता है। क्योंकि एक आदमी का अंतिम संस्कार में भी बहुत सारे पैसे खर्च हो जाता है। मान लीजिए अगर ऐसा एक लाख रुपए की पॉलिसी अगर आपने ले रखा है और अगर आपका कुछ हो जाता है, अचानक से डेथ हो जाता है, तो नॉमिनी को एक लाख ही मिलेगा। और इसके जो आपका अंतिम संस्कार में जो भी पैसा खर्च होगा, जो भी वहाँ पर पैसा लगाया जाएगा, ये पैसा भी उनको कहीं और से लाना पड़ेगा या फिर उनको सेविंग से निकालना पड़ेगा। तो ऐसे सिचुएशन में अल्टीमेटली नुकसान ही होता है आप कम अगर छोटा इंश्योरेंस रखते हैं तो। इसलिए आपको बड़ा इंश्योरेंस रखना चाहिए। कम से कम आपका जो भी एनुअल जो इनकम है उसका टेन टाइम्स फिफ्टीन टाइम्स आपका ऐसा आपको इंश्योरेंस का कवर होनी चाहिए, तभी एक पर्याप्त इंश्योरेंस माना जाता है। और आपके परिवार को ऐसा कुछ अगर अमाउंट मिलता है तो उनके कुछ काम आ जाता है, क्योंकि एक लाख दो लाख में कुछ होने वाला नहीं है। इसलिए पहले आप अपने नाम पर इंश्योरेंस रखें, पर्याप्त इंश्योरेंस रखें। जब आपको लगता है कि नहीं ये इंश्योरेंस का पैसा मिलेगा मेरे परिवार को तो उनका कुछ कल्याण होगा, उनका कुछ काम होगा, या फिर उनका बच्चे की एजुकेशन का पैसा यहाँ से मिल जाएगा, या फिर आगे की जो भी पढ़ाई है वो सब मिलेगा, घर के खर्चे आसानी से चल सकता है। इसके बाद आप अपने बच्चों के नाम पर इंश्योरेंस ले सकते हैं। वहीं पर एक सबसे ज़रूरी बात हमको बता दें कि LIC में अगर आप अपने बच्चों के नाम पर अगर आप इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप नहीं ले सकते हैं, लेकिन मेरा कहना है कि आपको अपने नाम पर ही लेना चाहिए सबसे पहले, इसके बाद बच्चों के नाम पर। अच्छा, अगर आप बच्चों के नाम पर इंश्योरेंस रखते हैं तो मान लीजिए आपका बच्चे के अगर आप पॉलिसी आपने ले रखी है तो वहाँ पर आपको 25 साल प्रीमियम पेमेंट करना पड़ेगा, या फिर आपको 20 साल LIC में आपको प्रीमियम जमा करना पड़ेगा। इस 20 साल का जो भी प्रीमियम होता है ये कौन पेमेंट करता है? आप करते हैं, बच्चे के माता या फिर बच्चे के पिता।
ये जो प्रीमियम होता है, जो पैसा भरना होता है LIC में, ये पैसा कौन भरता है? आप खुद भरते हैं। अगर आपका ऐसा कुछ भी अगर हो जाता है, अगर आप आपका डेथ हो जाता है तो ये पैसा कौन भरेगा? तो इसके लिए LIC में एक प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर होता है जो इसका भार उठाता है। यानी कि पैसा जब आप प्रीमियम पे करते रहते हैं, जमा करते रहते हैं और अगर आपका डेथ होता है तो बाकी का जो भी फ्यूचर का जो भी प्रीमियम है, ये जो राइडर होता है, ये राइडर ही उन प्रीमियम को पेमेंट करते रहता है। यानी कि क्या होता है कि मान लीजिए 25 साल आपको प्रीमियम पेमेंट करना है, उसमें आपने 2-3 साल आपने पैसा भरा है और उसके बाद ही अगर आपका डेथ हो गया तो बाकी की जो भी 22-23 साल जो प्रीमियम भरना होता है, ये पैसा LIC खुद भरता है। यानी कि ये पैसा माफ़ हो जाता है, आपके बच्चे को प्रीमियम नहीं भरना पड़ता है। आपके डेथ होने के बाद ये सारे पैसा ये राइडर के तहत वेव्ड हो जाता है, माफ़ हो जाता है, कोई भी प्रीमियम जमा करना नहीं पड़ता है। और आगे की जो भी बेनिफिट्स मिलने वाला होता है LIC Policy के अनुसार, ये सारे बेनिफिट्स आपके बच्चे को मिल जाता है। जैसे कि अगर मनी बैक मिलना है तो मनी बैक मिलेगा। आपके पॉलिसी में, आपके बच्चे के पॉलिसी में जो भी मैच्योरिटी का जो बेनिफिट है, ये मैच्योरिटी का बेनिफिट भी ऐसे वक्त आपके बच्चे को मिल जाता है। तो ये जो राइडर है, ये राइडर आपको लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बच्चों के पॉलिसी लेते हैं लेकिन राइडर के बारे में कुछ खास जानकारी नहीं होता है, जिसके वजह से उनका अगर डेथ हो जाता है तो बाद में बच्चे को प्रीमियम भरना पड़ता है। यानी कि बच्चे के पॉलिसी में प्रीमियम जमा करना पड़ेगा। अगर आप जमा नहीं करते तो पॉलिसी लैप्स हो जाएगा, बंद हो जाएगा और कुछ भी पैसा नहीं मिलेगा। इसलिए आपको बता दें कि अगर आप बच्चे के पॉलिसी लेते हैं तो आप ले सकते हैं, आपको प्रीमियम जो वेवर, जो राइडर की जो भी बेनिफिट्स है, इसे आपको लेना चाहिए, आपका पॉलिसी में ऐड करना चाहिए। इसे ऐड करने से थोड़ा सा प्रीमियम बढ़ जाता है, लेकिन इसका बहुत बड़ा बेनिफिट्स मिलता है, आगे जाकर देखने को मिलता है अगर कुछ ऐसा घटना होता है, कुछ दुर्घटना होता है तो। तो इस वीडियो में हमने आपके साथ बात की है कि इंश्योरेंस किसके नाम पर लेना चाहिए। तो सबसे पहले उसी के नाम पर इंश्योरेंस लेना चाहिए जो घर में कमाई करता है, जिसका इनकम होता है, उनके नाम पर इंश्योरेंस रखना ज़रूरी है। और अगर बच्चे के नाम पर इंश्योरेंस लेना तो सबसे पहले बच्चे की माता या फिर पिता की इंश्योरेंस होनी चाहिए और उसके बाद ही बच्चे के नाम पर इंश्योरेंस रखना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर इस तरह की वीडियोस हमेशा अपलोड करते रहता हूँ। और अगर आपका कुछ भी सवाल है तो नीचे कमेंट में ज़रूर पूछे, क्योंकि मैं हर कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।